श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव, माता रानी, भोलेनाथ की कृपा आप सब पर सदा सर्वदा बनाए बनी रहे। हमारे YouTube channel ravish dot archana में आपका स्वागत है। तो छत्तीसगढ़ तिल्दा नेवरा में गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी की कथा बांची जा रही है, जो कि आज की कथा की समापन हो चुकी है। तो आज की कथा बहुत ही रोचक और जानकारियों से भरपूर थी। गुरुजी ने आज सहस्त्र शिवलिंग से जुड़ी हुई जानकारी दिए हैं। साथ ही गुरुजी ने अगली कथा का एड्रेस भी बता दिया, जो कि पाँच दिवसीय होने वाला है। आज गुरुजी ने बहुत ही रोचक जानकारी दी है, जो कि आपको 19 वर्षों के बाद मौका मिल रहा है। इस उपाय की जा, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंत तक मिलने वाली है। आज की कथा में गुरुजी ने रोचक जानकारियाँ दी है। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो में अंत तक देंगे। किसी कारणवश आपने <clears throat> गुरुजी की कथा नहीं सुनी है तो उस पूरी कथा की जानकी जानकारी आपको इस छोटे से वीडियो में मिल जाएगी। तो आज की कथा में गुरुजी गुरुजी ने जो बताया है तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। श्रावण महीने की दोनों अष्टमी में से किसी भी अष्टमी को ये उपाय आप कर सकते हैं। तो सब तो इस उपाय को करने के लिए चाहिए शमी के पाँच पत्ते, बेलपत्री के पाँच पत्ते, बैर के पाँच पत्ते। श्रावण महीने के दोनों अष्टमी में से कोई भी अष्टमी में ये उपाय आप कर सकते हैं। जैसे कि बेर के पत्ते पर लाल चंदन लगाना है, बेलपत्री के पत्ते पर पीला चंदन, शमी के पत्ते पर कुछ भी नहीं लगाना है। पहले लाल चंदन वाले पत्ते, फिर बेलपत्री के चंदन वाले, उसके बाद शमी के पत्ते शिवलिंग के ऊपर चढ़ाकर, फिर उसको उठाकर, फिर बेलपत्री के पेड़ के नीचे एक लोटा जल समर्पित कर, पहले पत्ते चढ़ाकर, फिर जल समर्पित कर, उसे चढ़ाए, उसी चढ़ाए हुए पत्ते में से पाँच बेलपत्री के पत्ते लेकर अपने घर आ जाएँ और अवधूतेश्वर महादेव का स्मरण कर पाँचों पत्तों को घर ले आए। कुछ समय बाद जैसा जैसा समय की अनुकूलता मिले, आप किसी मदिरा पान करने वाले व्यक्ति को वो पत्ते देंगे या प्रसाद के रूप में देंगे तो वो अच्छी बात है, नहीं तो उस पत्ते का थोड़ा थोड़ा सा भाग मात्र 21 दिन तक थोड़ा थोड़ा भाग भी दे दिया जाए तो वह धीरे धीरे मदिरा पान व्यसन गलत आदतें छूटना प्रारंभ हो जाती है और वे शंकर की शरणागत में हो जाते हैं। तो अब दूसरी उपाय, प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई कार्रवाई चल रही हो, कोई कार्य अटक रहा हो या कोई रुपया पैसा लेकर चला गया हो, नहीं दे रहा हो, तो वर के पेड़ के नीचे दही के शिवलिंग का निर्माण करके दही के शिवलिंग का निर्माण करें या तो पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। उस पे दही का मात्रा ज़्यादा चढ़ावें तो दही की शिवलिंग बना या पार्थिव शिवलिंग बनाकर उस पर वर के पेड़ के नीचे उसका पूजन करना, उस पर काले तिल समर्पित करना, एक बेलपत्री जो कि बेलपत्री आप समर्पित करेंगे उसकी डंडी जो होती है वो वर के पेड़ की ओर होनी चाहिए। डंडी का भाग आप जब पेड़ के नीचे बनाएँगे, शिवलिंग के सामने वृक्ष है तो उस बेलपत्री के डंडी का भाग वृक्ष की ओर होना चाहिए, डंडी का भाग। और उसमें से आप बाबा देवाधिदेव वटकेश्वर महादेव का पूजन करें, जो आपका धन नहीं दे रहा हो या कोई प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई कोई भी बातें हो या अदालत में कोई बात चल रही हो, फ़ाइल नहीं खसक रही हो या आपके पक्ष में निर्णय ही आ रहा हो तो शंकर वटकेश्वर महादेव का पूजन कर उस चढ़ाई हुई बेलपत्री को घर लेकर आ जाएँ। वटकेश्वर महादेव के नाम से शंकर जी का पूजन करके उनका विसर्जन कर दीजिए। पाँच या सात सोमवार करने से देखिए बाबा की कृपा होगी तो आपका कार्य सफलता की ओर बढ़ जाएगा। अब ध्यान से सुनना आप लोग, मैं ये बहुत ही रोचक जानकारी आप लोगों को देने वाली हूँ जो कि गुरुजी ने बताया है और ये 19 वर्षों के बाद आप लोगों को ये करने का मौका मिला है, तो इस मौके को आप लोग नहीं जाने दें। मैं भी ये कर रही हूँ। सावन के महीने में जो अधिक मास पड़ता है उसमें सात जगह अर्थात सात तिथियाँ ऐसी है जिसमें पाँच दीप का वर्णन किया गया है। हमारे शास्त्र में अब बहुत सावधानी से सुनिएगा। पहली है पांच पंचमी तिथि, अधिक मास का जब मेल हो, अधिक मास सावन के महीने में पड़े और पंचमी तिथि आप अगर शुरू की पंचमी या सावन की कोई भी पंचमी से शुरू कर सकते हैं। सावन के अधिक मास के महीने में आप वो भी कर सकते हैं। दूसरी अष्टमी, तीसरी एकादशी, चौथी प्रदोष, पांचवी शिवरात्रि, छठवीं अमावस्या, सातवीं पूर्णिमा, ये सात दिन सात तिथियाँ हमारे यहाँ सावन के अधिक मास का जो संयोग होता है, इसे ये सात तिथियाँ, ये वो तिथियाँ हैं जो सात दिन तिथियों में अगर हम पाँच दीप घी के पाँच दिए भगवान भोलेनाथ के मंदिर में जला दे। अभी बरसात का मौसम है तो गुरुजी ने यह भी बताया है कि आप अगर कोई शिवाला ना भी जाए पा, जा पाए तो घर पर भी ये कर सकते हो। उन सात तिथियों पर पाँच दीपक जलाकर भगवान भोलेनाथ के समक्ष रख दें। आपके मन में जो भी मनोकामना हो वह बोलकर उस दिए को वापस उठाकर अपने दरवाजे के बाहर की ओर रख दे और उसकी हर एक मनोकामना पूर्ण होती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये काम सिर्फ सावन के अधिक मास पे ही कर सकते हैं, कोई और महीने में नहीं। संयोग से इस बार सावन का ही अधिक मास है।
आज गुरुजी ने बहुत तो ये सावन का अधिक मास 19 वर्ष के बाद लगा है तो ये उपाय आप अवश्य ही करें। तो गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बहुत ही रोचक जानकारियाँ दी है। अगर ना समझ आए तो आप कमेंट में कर सकते हैं। पंचमी तिथि से ये पाँच दीपक की कर सकते हैं। तो पाँचों दीपक अगर संभव हो सके तो आप मंदिर जाए। जैसे बरसात का मौसम है, बहुत हवा तेज चलती है तो दीपक नहीं भी जलती है तो मैं ये घर पे ही कर रही हूँ। कल भी मैं ये वीडियो डाली हूँ कि पाँच दीपक किस तरह से जलाना है। घी के पाँच दिए लंबी बाती दे करके जलाना है और भगवान भोलेनाथ के आगे पाँचों दीपक जला देना है। जला करके फिर आपकी मनोकामना जो भी है मन में, आप भोलेनाथ को बोल करके फिर वो पाँचों दीपक उठा के और दरवाजे के बाहर जो आपकी चौखट हो उस जगह पे रख दें, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। ये पाँच दीपक सात दिन करना है, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ। फिर से बताती हूँ, पंचमी, अष्टमी, एकादशी, प्रदोष, शिवरात्रि, अमावस्या, पूर्णिमा। तो ये सात दिन का जो दीपक है, आप सात दिन जला सकते हैं। और ये उन्नीस बार बार मैं बोल रही हूँ, उन्नीस वर्षों के बाद ये मौका मिला है, इसे हाथ से ना जाने दें।